सुना है रमजान के महीने में Mohammed Ali Road जाकर iftaari करने का मजा ही कुछ और है। इसीलिए आज मैं देखने वाला हूँ एक हजार रुपए में यहाँ क्या क्या ट्राई किया जा सकता है और क्या सच में यहाँ की चीजें टेस्टी होती हैं या नहीं। तो सबसे पहले मैंने ट्राई किया सत्तर रुपए का पराठा शौरमा, जिसका टेस्ट मुझे इतना कुछ खास नहीं लगा। फिर मैंने लिया चालीस रुपए का सांदल, जिसका टेस्ट मुझे काफी यूनिक सा लगा, आप भी एक बार ट्राई कर सकते हो। और बुरहानपुर की मावा जलेबी तो आप जरूर ट्राई करना। फिर मैंने ट्राई किया एक सौ पचास रुपए का मटन हलीम, लेकिन ये भी मुझे कुछ खास नहीं लगा। लेकिन नूरानी का केसर मिल्क, शाही टुकड़ा, मोहब्बत शरबत आप यहाँ की ट्राई कर सकते हो। और आखिर में मैंने ट्राई किया बड़े मियाँ का चिकन सूप, जो सिर्फ रमजान में ही मिलता है। पर सच कहूँ तो सूप का टेस्ट मुझे ठीक ठाक सा ही लगा। बाकी मुझे यहाँ सबसे ज्यादा जो पसंद आया है वो है बुरहानपुर की जलेबी। वैसे रमजान के महीने में Mohammed Ali Road का कौन सा डिश आपका फेवरेट है मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। Bye bye.